सावन गी तीसरी सोमवारी एवं नागपंचमी का पर्व जीला मुख्याले सासा राम में बड़े धूमधाम के साथ मनाया गया बताते चले कि नागपंचमी का तेहवाल लोगों ने पारमपरिक धंग से मनाया लोगों ने शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव के गले में विराजमान नाग देवता को दूत अर्पित करके पूज़ा अर्चना किया वहीं जीला मुख्याले सासाराम इस्तित कादरी गंज एवं कर पूर्वा इस्तित स्री बजरंग अखाड़ा में दंगल प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया जिसमें उत्तर प्रदेश के गाजेपुर, मुरादाबाद, गोरकपुर, बक्सर के अलावा रोताज जीला के पुरुष एवं महिला पहलवानों ने हिस्सा लिया और दंगल में अपनी दमखम दिखाया इस अफसर पर युवा समात सेवी संतोष खुस्वाहा ने बताया कि स्रीबजरंग अखाड़ा में सौ बर्ष से अधिक नाग पंचुमी के दिन दंगल का प्रतियोगिता होता आ रहा है जिसने बिहार के अलावे अन्य राज्जियों के पहलवान हिस्सा लेते हैं उन्होंने बताया कि यह जीले की सबसे पुरानी अखाड़ा है जहां हर बर्ष दंगल का योजन किया जाता है अज अखाड़ा यहां पर क्या इसका कूपी मत हो है इसका अखाड़ा अज तो नाग पंचुमी है नाग पंचुमी के दिन तो अखाड़ा होता ही है यह इतिहासी का खड़ा है यह अखाड़ा आज से नहीं सो और सो से पहले से इस पर खड़ा होता रहा है आज उसी का परंपरा है कि आज पंच्वी का दिन है और यहां उत्तरपरदेश, त्याग, बक्सा, बनारास, गाजीपूर हर जगह से यहां दंगल हो रहा है हर जगह का हनमाना खाड़ा पर आए हुए हैं आपका सुम नाव संतोष कुमार करें